स्वागत है आपका आज के वीडियो में। Ampere मोबिलिटी और ग्रीव्स electric मोबिलिटी, ये दो कंपनियाँ ऐसी हैं, इन दोनों ने साझा करके कंपनी के electric व्हीकल्स बनाए। तीन तरह के व्हीकल्स बनाए। एक बनाई जिसमें इन्होंने ampere की जील, जिसका मैंने वीडियो पहले दे रखा है, और दूसरी मैंने इन्होंने बनाई ampere की magnus ई एक्स, सबसे बेहतरीन और शानदार प्रोडक्ट। इसके बारे में भी मैंने वीडियो बना रखा है, इसके बारे में दो वीडियो है। क्या आपने वो दोनों वीडियो अभी तक नहीं देखे? अच्छा, तो देखने चाहिए आपको। आई बटन में क्लिक करिए और दोनों के बारे में देखिए। क्यों? क्योंकि एक थी पुरानी magnus, magnus जैसे जैसे आगे बढ़ती गई अपनी क्वालिटी में इम्प्रूव करती गई, हर बार हर तरह से एक नया चेंज लाई। इस बार जो इन्होंने लास्ट अपडेशन दिया था वो क्या दिया था, वो भी मैं ऊपर आई बटन में वीडियो लगा देता हूँ, वो देखिएगा ज़रूर। पर फेम टू सब्सिडी जैसे ही ख़त्म करी सरकार ने, इनकी कीमतें आसमान छूने लग गई, ज़बरदस्त हो गई कीमतें। जो ampere Magnus मात्र पचानवे हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस पे आ रही थी, वो बढ़कर एक लाख चार हज़ार नौ सौ कुछ रुपए एक्स शोरूम पे आ गई। उम्मीद से ज़्यादा कीमतें थी, महंगी बहुत ज़्यादा हो गई थी। आपने पिछले वीडियो में देखा होगा ampere Magnus ने पांचवा स्थान लिया। जो कंपनी जो कंपनी सेकंड थर्ड रैंक कर रही थी, अचानक से पांचवें पायदान पे कैसे उतर गई? वजह थी इसकी कीमतें, कीमतों में बढ़ोतरी। Ampere का एक तीसरा सबसे बढ़िया प्रोडक्ट था जिसे इन्होंने बड़ी मेहनत से, बड़ी आर एन डी करके, बड़ी मशक्क़त के साथ बनाया था, वो था ये ampere primus. इसका बीएमएस अनमैचेबल। लोगों ने इसके बीएमएस से सीखा कि बीएमएस क्या चीज़ होती है। एलएफपी केमिस्ट्री की बैटरी डाली इन्होंने, इन्होंने इसमें पीएमएसएम मोटर का इस्तेमाल किया जो कि बिल्कुल मिड माउंट थी, I P sixty seven grade की थी, पानी में डूबकर चलने के बाद भी कुछ नहीं होता था। इतनी बढ़िया क्वालिटी देने के बाद फिर भी वो पांचवें पायदान पे क्यों आई? वजह थी इसकी कीमत।
पहले ये एक लाख दस हज़ार रुपये में मिल रही थी जब फेम टू सब्सिडी अवेलेबल थी, जब इसे रिसेंट में लॉन्च किया ही गया था। अचानक फेम टू सब्सिडी जैसी बंद हुई त्यों ही इसकी कीमतों ने उछाल लिया और एक लाख छियालीस हज़ार कुछ रुपयों के पावदान पे जाकर ये रुक गई। अब लोगों की ये डिमांड थी कि इसकी अगर कीमतें कम हों तो इस गाड़ी को पसंद करें। देखिए, सबसे पहली बात तो इसका लुक बिल्कुल हिंदुस्तान में बिकने वाली अन्य गाड़ियां जो कि होंडा एक्टिवा या जुपिटर से सिमिलर है, फैमिली गाड़ी लगती है, fit and finish absolutely premium, कोई मैच नहीं, परफॉर्मेंस बेस्ट, कोई मैच नहीं। अच्छी अच्छी कंपनियों के दांत तक खट्टे कर दिए थे। ओला जैसी कंपनी से चैलेंज लेने वाली ये व्हीकल अचानक से पांचवें पायदान पे कीमतें, वजह थी इसकी कीमतें। कुछ लोगों ने और कंपनी ने भी इसका दावा किया कि primus 77 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ज़्यादा नहीं चल सकती, जबकि आप मेरा पिछला वीडियो देखेंगे जहां मैंने primus को एक्सप्लेन किया है डबल पिलियन के साथ। इस गाड़ी ने 83 किलोमीटर पर आवर की स्पीड ली। That was the history. वो पास था, आज भी वैसी ही है ये गाड़ी, कोई चेंज नहीं किया है इन्होंने। जीपीएस जरूर है इसमें, नेविगेशन है जो कि ऐप के थ्रू चलता है, और भी कई चीज़ें हैं जो इसमें एक्टिव हैं। नहीं है तो सिर्फ क्या टीएफटी नहीं मिलेगी आपको, यानी टच स्क्रीन नहीं मिलेगी। इसके अंदर आपको म्यूज़िक सुनने के लिए नहीं मिलेगा। भाई साहब, मैं समझता हूँ बाज़ार में छोटे-छोटे स्पीकर्स आ गए हैं, ब्लूटूथ स्पीकर, वो इसमें रखने की जगह है, रखो और गाना बजाओ ना। जो आप उन गाड़ियों में एक्सपेक्ट कर रहे हो उससे ज़्यादा बेहतर मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात, चेतक से एक बात सुनने में आई थी, मेरा पिछला चेतक का जो वीडियो था नहीं देखा तो ज़रूर देखना, उसमें एक उनके ओनर ने कहा था कि मैं यहाँ का लोकल पर्सन हूँ, पूरी गलियाँ अच्छे से जानता हूँ, तो मुझे जीपीएस और नेविगेशन की क्या ज़रूरत, मैं एक्स्ट्रा पैसे पे, पे क्यों करूँ। ये तो उन लोगों के लिए ऐप बनी है जो स्विगी और जोमेटो डिलीवरी करते हैं, ताकि उनको पता लगे कि उनका बंदा कौन से घर में है, चौथे घर में है या पांचवें घर में है या वो सातवीं गली में है, उनके लिए है ये।
ये हमारे लिए नहीं है, हम व्यापारी लोग हैं, हमें पता है हमें घर से दुकान जाना है और हम अगर नौकरी पेशा हैं तो हमें घर से ऑफिस जाना है। और उसके बाद पता है बाज़ार कहाँ है, कौन सी चीज़ हमें कहाँ से लेनी है, आपके शहर के अंदर कौन-कौन से मॉल कहाँ पे स्थित स्थित हैं, उनका रास्ता क्या है, वहाँ कैसे जाया जा सकता है। उनके लिए उन जीपीएस का, नेविगेशन का, नक्शे का कोई महत्व नहीं है। आज एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट करने आया हूँ, वीडियो स्किप मत करना। अनाउंसमेंट इन गाड़ियों से रिलेटेड है। लोग कह रहे हैं ना ये गाड़ियाँ बहुत महंगी हैं। अच्छा, इसमें कुछ तो फेक यूज़र्स हैं, उन्होंने कमेंट किए हैं गाड़ी बकवास है, गाड़ी बेकार है, मत लेना, बहुत घटिया किस्म की गाड़ी है। जब मैंने उनके अकाउंट चेक किए, यार मेरे वीडियो लॉन्च होने के छः छः घंटे पहले अकाउंट बने हुए हैं और वो उस पर आकर लिख रहे हैं हमारी गाड़ी वहाँ शोरूम में खड़ी है। भैया एड्रेस तो दो, पता तो लगे कौन से एड्रेस में कौन से शोरूम पे खड़ी है और शोरूम पे क्यों खड़ी है। क्या डिस्प्ले लगा दिया क्या उन्होंने? सर्विस सेंटर पे खड़ी है तब तो मैं मानूं। और सर्विस सेंटर पे पूरी कहानी नहीं लिखेंगे कि मैंने गाड़ी वहाँ खड़ी करी, उन्होंने मेरी गाड़ी ख़राब कर दी और उनके पास आज इतने टाइम से गाड़ी खड़ी है, अभी तक कोई स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल नहीं है। सब चीज़ें अवेलेबल हैं, सर्विस भी अवेलेबल है। और इवन दो ये primus, इसकी एक ख़ास बात बताता हूँ, जब से ये गाड़ी चल रही है ना, सर्विस सेंटर, शोरूम का सर्विस सेंटर भी जब से खुला है, जब से एक भी primus ठीक होने उस सर्विस सेंटर पे नहीं गई है। नहीं यकीन हो तो मैं दावा कर सकता हूँ, खुले में दावा करता हूँ, अजमेर आओ, अजमेर के शोरूम पे, अजमेर के सर्विस सेंटर पे वहाँ की फोटोएं क्लिक करो और वहाँ के वीडियो बनाओ कि साहब मेरी ये गाड़ी है जो अब तक ठीक नहीं हुई। मैं दावा करता हूँ। एक चीज़ बड़ी आहत करती है, जो चीज़ अच्छी है जिसे हम अच्छा बता रहे हैं तो वो बताने में क्या हर्ज है? आपको उसको नेगेटिव क्यों बताना है? क्या कारण है कि आप उसको नेगेटिव बताना चाह रहे हो? क्या रीज़न है कि आप इतनी नफरत करते हो इन अच्छे प्रोडक्ट्स से? क्यों नेगेटिविटी फैलाते हो? अब ये तो खैर उदंडता की एक हद ही है, जो ये ऐसा कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं। electric अवतार के रूप में धरती पे उतरा है, जिसे लीड हम भारतीय करने लग रहे हैं।
बहुत जल्द हम लीडर बन जाएंगे, electric मोबिलिटी में इंडिया लीड करने लगेगा। तो क्यों ना इसको प्रमोट किया जाए, क्यों ना इसकी कमी सुधारने में उन लोगों की मदद की जाए, उनको बताया जाए इसमें ये और होता तो बेहतर होता। इसी दिशा में ampere ने अपना पहला कदम रखा है। कल शाम को मुझे शोरूम के मालिक का फ़ोन आया। उन्होंने मेरे को ये बताया कि आपको एक खुशखबरी देनी है, इन गाड़ियों की कीमतें आसमान से ज़मीन पर आ गई। जो लोग मानते हैं ना आसमान पे हैं, उनके लिए आसमान से ज़मीन पर आ गई। ये गाड़ी एक लाख चार हज़ार नौ सौ कुछ रुपए में, लगभग एक लाख पाँच हज़ार में मान लीजिए, एक लाख पाँच हज़ार में मिल रही थी। अब Ampere Magnus ई एक्स अट्ठानवे हज़ार नौ सौ रुपये में एक्स शोरूम कीमत पे मिल रही है, और वो भी केवल एक महीने के लिए। वो सिर्फ इस सितंबर 2023 की स्कीम है। जाओ, दौड़ कर जाओ, अपनी गाड़ी बुक कर डालो, शोरूम पे खड़ी है, पैसे दो, उठा के ले आओ। सबसे बेहतरीन क्वालिटी की गाड़ी है Ampere Magnus ई एक्स। इसमें एक चीज़ है कि ये लिमिटेड स्पीड तक चलेगी, 53 किलोमीटर पर आवर इसकी मैक्सिमम स्पीड है। इससे ज़्यादा शहर में आप नहीं चला सकते हो। 90 से 100 किलोमीटर इसको मैं शहर में चला सकता हूँ। मैंने चलाई है, मैं चला रहा हूँ और मैं चलाऊंगा, और जब भी चलाऊंगा मैं दिखाऊंगा, मैं बताऊंगा। इसमें कमी आएगी तो भी बताऊंगा, इसमें दिक्कत आएगी तो भी बताऊंगा। अभी तक इस गाड़ी ने मेरे को कोई दिक्कत नहीं दी है, ना ही उस गाड़ी ने दिक्कत दी है। वो है primus. Primus पे आपको बीच में ampere का लोगो दिख जाएगा। ये गाड़ी मैक्सिमम स्पीड 83 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चल चुकी है, जिसकी कीमत एक लाख छियालीस हजार रुपए थी। अब कंपनी ने इसके दस हजार रुपए कम कर दिए हैं, छह हजार रुपए magnus के कम किए हैं, दस हजार रुपए primus के कम किए हैं। जाओ बुक कर लो। वो जो कह रहे हैं ना कि एक लाख तीस हजार में मैं आपको अपनी electric गाड़ी दे रहा हूँ, चाहे वो चेतक हो चाहे वो और कोई आई क्यूब वगैरह हो, मैं इसका जल्द ही कंपैरिजन करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि ये गाड़ी कितनी बेहतर है, उनसे कितनी बेहतर है। उनमें हब मोटर है, उनमें बीएलडीसी मोटर है। बीएलडीसी मोटर बहुत अच्छी होती है, पर हब माउंटेड बहुत दिक्कत करती है।
बीएलडीसी मोटर की क्वालिटी भी अच्छी है चेतक की। चेतक को बुरा नहीं कहूँगा, चेतक पूरा लोहा है, भारी है, उठाने में भी, हिलाने में भी, चलाने में भी। ये एब्सोल्युटली फाइबर बॉडी है, बेस्ट क्वालिटी का। कहीं से भी फिट एंड फिनिश आप इसकी देख लीजिए, इसमें कहीं गैप नहीं मिलेगा आपको किसी भी तरह से। क्वालिटी भी एकदम अच्छी मिलेगी, एहसास कराएगी ये गाड़ी। इसका पूरा वीडियो डाला हुआ है मैंने। इसमें डबल साइड डबल शॉकर्स हैं, मतलब फ्रंट वाला भी टेलीस्कोपिक है और रियर वाला भी डुअल ट्यूब सस्पेंशन है, स्प्रिंग सस्पेंशन है। और सबसे बड़ी बात, जो मैंने पिछला चेतक का रिव्यू करा उसमें एक हल्की सी चीज़ मेरे को डिसअपॉइंट कर रही थी, चुभ रही थी ओला की तरह, कि उसमें ना लीडिंग सस्पेंशन है, पीछे मोनोशॉक है, जो शायद मेरे को कुछ एक कमी लगी है। बीइंग एन इंजीनियर मेरे को थोड़ा सा वो डिफरेंट लगा, कमज़ोर लगा। ये रियर सस्पेंशन डबल है, फ्रंट सस्पेंशन टेलीस्कोपिक है, परफेक्ट है। इसकी बुराई आप चाहे लाख करें, मैंने इसके अंदर जो अच्छाई देखी है वो मैं बता के रहूँगा। चीख चीख कर नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मेरी आदत नहीं है, मैं सच्चाई को बताना पसंद करता हूँ। इसमें जो कमी होगी वो भी गिनाऊंगा, पर जब सामने आएगी तब ना। अभी तक नहीं आई है तो मैं कैसे मान लूँ और कैसे दिखा दूँ? आएगी जिस दिन जरूर दिखाऊंगा। magnus में आई थी ना, नहीं देखा आपने? जाके मेरे पिछले वीडियो देखो। ओ माय गॉड, magnus में क्या हो गया, तार हिल गया था, तार अलग हो गया था, चलते कुदाते भगाते खड्डों में से जॉइंट किया, चालू हो गई। जाओ वीडियो वो देख के आओ, फिर कमेंट करना कि ये बेकार गाड़ी है, ये बकवास गाड़ी है, इसे नहीं लेना। ये जो बेवकूफ़ लोग ऐसी बातें करते हैं ना, जो नेगेटिविटी फैलाते हैं, उनसे बच के रहो। सच्चाई बड़ी कड़वी होती है, पर सच्चाई सच्चाई होती है। सच्चाई यही है, ये दोनों गाड़ियां बेहतर है, इनने अब तक कोई शिकायत नहीं दी है। इनकी गाड़ियां शोरूम पे नहीं खड़ी हुई है एक एक दो दो महीना, इनके सर्विस सेंटर पे जाके खड़ी नहीं हुई है एक एक दो दो महीना गाड़ी। इनके सर्विस सेंटर को ताला नहीं लगाया लोगों ने। वो जो नंबर वन चल रहे हैं ना, उनके सर्विस सेंटर महाराष्ट्र में अगर चाहोगे सर्च करोगे, गूगल सर्च कर लेना, साफ दिख जाएगा कि कैसे शोरूम और सर्विस सेंटर बंद कराए हैं।
भीड़ इकट्ठी हो रही है, बड़ा बैड एक्सपीरियंस रहा है। चलो, ये वीडियो केवल इसलिए था कि आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं कि इस गाड़ी की कीमत अब घटकर एक लाख छत्तीस हज़ार हो गई है। इस गाड़ी की कीमत घटकर अब अट्ठानवे हज़ार नौ सौ रुपये हो गई है। एक्स शोरूम। टैक्स आपके स्टेट का क्या लगता है वो आप देखिएगा, इंश्योरेंस क्या लगता है वो क्या लेते हैं आप जाके ऑनलाइन चेक कर लीजिएगा। ज़्यादा कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं जाएगा आपकी जेब से, पर घर में एक अच्छी गाड़ी आ जाएगी। बात और, अगर आप अजमेर से गाड़ी ले रहे हो तो एक खुशखबरी और दे देता हूं। अजमेर से गाड़ी ले रहे हो आप, मेरे सब्सक्राइबर हो, तो अजमेर में ampere के किसी भी शोरूम चले जाना, मेरा सब्सक्राइबर होने का प्रमाण दे देना, आपको अगर नई गिफ्ट मिले ना तो मैं मान जाऊंगा, क्योंकि मैंने कहा मैं पैसे नहीं लेता हूं। This is not a paid promotion, not a paid promotion. जो है सब आपका है, आपको ही दिया, सब आपके लिए। कह दिया कंपनी वालों को, कह दिया शोरूम वालों को, जो भी हक बनता है कस्टमर को दो और ज्यादा से ज्यादा बढ़िया सर्विस दो। तो इसी शुभकामना के साथ मिलते हैं फिर किसी अच्छे से वीडियो में। Till then take care, bye bye, जय हिंद, वंदे मातरम।